क्या एनर्जी है इस रिश्ते की, देखते हैं। और बॉटम में देखो number forty four, woman holding a heart, ठीक है। तो देखो आज भी उनका दिल किसके लिए धड़कता है? आपके लिए। आज भी आप उस इंसान के दिल में रहते हो क्योंकि वो इंसान आपको अभी भी नहीं भूला है। उस इंसान के दिल में आज भी आप राज करते हो। नंबर फोर्टी फोर, डबल फोर यहाँ पर आया है। डबल फोर ट्रिपल फोर शायद आपको दिख रहा हो आजकल, आप में से कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं। यहाँ पर वुमन होल्डिंग अ हार्ट ये बता रहा है कि आपके पर्सन आज भी आपके इंतज़ार में हैं और आपके प्यार में हैं, ठीक है। और नंबर फोर जो यहाँ पर दो बार आया है तो आपके पर्सन के दिमाग में बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग चल रही है गाइस। वो इंसान चाहकर भी आपको अपने दिमाग से नहीं हटा सकता, इतना ज़्यादा ओवर थिंकिंग करता है और इतना ज़्यादा प्यार करता है वो इंसान कि उसको ऐसा लगता है कि मैं सोच सोच के जैसे कि पागल हो जाऊंगा। नंबर फोर राहु का है और राहु इस इंसान को बिल्कुल चैन से नहीं जीने दे रहा है। इसके दिमाग में बहुत ज़्यादा थॉट्स चल रहे हैं। सबसे पहले देखो, अब हम फोर की बात कर रहे हैं, यहाँ पर क्या नंबर आया है? फोर, ठीक है। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनको ट्रिपल फोर दिखाई दे रहा हो या आपके पर्सन को ट्रिपल फोर दिखाई दे रहा हो। और सबसे पहला card woman holding a heart और यहाँ पर है हैप्पी फैमिली। आपके पर्सन आज भी आपसे प्यार करते हैं। यहाँ पर कुछ लोग शादीशुदा होकर अलग रहते हो, ऐसे भी हैं, और जो शादीशुदा नहीं हो आपके पर्सन आपसे शादी करना चाहते हैं। वो इंसान इस रिश्ते में बहुत आगे जाना चाहता है, ठीक है। आपके पर्सन इस रिश्ते को ख़त्म नहीं करना चाहते गाइस, बिल्कुल भी ख़त्म नहीं करना चाहते हैं। हैप्पी फैमिली, वो तो मैरिज के सपने देख रहे हैं, शादी के सपने देख रहे हैं, और कितनी एंजाइटी उस इंसान को फील हो रही है। उस इंसान को ऐसा लगता है कि वो बहुत ज़्यादा उदास बैठ जाते हैं, ठीक है। वो इंसान बहुत उदास, उस इंसान को ऐसा लगता है कि अगर आप नहीं मिले तो वो ज़िंदगी कैसे जिएंगे, इस हाल में वो कब तक रहेंगे। मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे हालात हैं कि जिसकी वजह से ये इंसान आज तक आपकी तरफ नहीं आया, जबकि उसका दिल धड़कता है आपके लिए, जबकि वो आपसे इतना ज़्यादा प्यार करता है, उसके बावजूद भी इंसान आपकी तरफ नहीं आया और बहुत ज़्यादा एंजाइटी फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा रातों को जाग रहे हैं आपकी यादों में। नंबर अठारह उनकी बर्थ डेट हो सकती है, ठीक है। और क्या है, और क्या बात करें अब, वुमन होल्डिंग अ कॉइन, ये पर्सन आपको छोड़ना नहीं चाहते, ये पर्सन हमेशा हमेशा के लिए आपको एक खजाने की तरह अपने पास रखना चाहते हैं। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे है कि ये पर्सन अपने करियर के लिए आपसे दूर चला गया था, ठीक है, पैसा कमाने के चक्कर में रोकड़ा कमाना चाहता था इंसान, बहुत रिच बनना चाहता था, उसके सपने थे, और इस चक्कर में वो आपसे दूर चला गया, ठीक है। कुछ फाइनेंशियल इशू हो सकते हैं और ये पर्सन तो आपको संभाल के रखना चाहते हैं, इनका बिल्कुल भी इरादा नहीं है आपको छोड़ने का या आपसे दूर जाने का, बिल्कुल इरादा इस इंसान का नहीं था। लेकिन कुछ ऐसे प्रॉब्लम, कुछ ऐसे दिक्कत हुई कि इस इंसान को आपसे दूर जाना पड़ा, ठीक है। और अब जाके उस इंसान को ये सब कुछ एहसास हो रहा है, उस इंसान को ये रियलाइज़ हो रहा है कि वो आपसे दूर जाकर कभी भी खुश नहीं रह सकता। अगर उसको खुश रहना है अपनी ज़िंदगी में तो वो आपके साथ खुश रह सकता है, हैप्पी फैमिली। वो इंसान आपको अपनी फैमिली का एक हिस्सा मानते हैं। जब भी शादी की बात आती है तो जैसे कि उस इंसान ने मान लिया है कि वो शादी तो आपसे करेंगे। ये इंसान बहुत कुछ प्लानिंग भी कर रहा है, ठीक है, इस रिश्ते में कैसे आगे बढ़े, क्या कुछ कर सकते हैं। अगर आप नाराज़ हो इस इंसान के ऊपर तो आपकी नाराज़गी को कैसे दूर करें, अगर उसकी कुछ गलतियां हुई है तो वो अपनी गलतियों को सुधारने की कोशिश कर सकते हैं आने वाले समय में, क्योंकि वो बहुत कुछ प्लानिंग कर रहे हैं आपकी तरफ आने के लिए। वो अपने दिल का हाल आपको बताना चाहते हैं, वो आपके रूबरू होना चाहते हैं, आपसे प्यार करना चाहते हैं, और सिर्फ प्यार ही नहीं तो वो आपसे शादी करना चाहते हैं गाइस, ठीक है। दी सन, मैंने बोला ना कि उसकी हैप्पीनेस आपके साथ जुड़ी है, उनको पता है, उनको पता है कि वो आपके साथ ही खुश रह सकते हैं, आपके बिना वो इस हाल में हैं और आपके साथ वो इस हाल में रहते हैं। दी सन की एनर्जी, उनको समझ में आ चुका है कि अगर हैप्पी रहना है ज़िंदगी में तो उसका साथ होना कितना ज़रूरी है। आपके बिना बहुत अकेले, बहुत उदास और बहुत ज़्यादा नर्वस आपके पर्सन दिखाई दे रहे हैं। ये इस रिश्ते की एनर्जी है। मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन बहुत जल्द अपने दिल की बात आपके सामने रखेंगे। नंबर ट्वेंटी वन बर्थडे हो सकती है उनकी, ठीक है, नंबर वन बर्थडे हो सकती है, ठीक है। अब देखते हैं मेजर अरकाना से क्या कुछ है unki current feeling. देखो गाइस, मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन को ये बात तो पता चल चुकी है कि वो आज भी आपसे प्यार करते हैं, ठीक है, वो नहीं रह सकते आपके बिना, उनको ये समझ में आ चुका है कि नहीं रह सकते। मुझे ऐसा लगता है कि इस इंसान को हो सकता है हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगी बात, लेकिन हो सकता है कि पहले इंसान बिल्कुल भी स्पिरिचुअल नहीं थे, लेकिन जब से आपसे बिछड़े हैं ये इंसान स्पिरिचुअलिटी में बहुत ज़्यादा ग्रो करने लगे हैं। इस इंसान की अवेयरनेस हो रही है, बढ़ रही है, ठीक है, ऐसा कुछ एनर्जी यहाँ पर आ चुकी है, ठीक है। लेकिन दिल आज भी आपका है, उनके दिल में आज भी आप रहते हो, ठीक है, बहुत दिन हो गए उनके दिल में रहते हो आप और किराया भी नहीं देते हो आप। हम्म, ओके, देखते हैं और मेजर अरकाना से देखते हैं।
The wheel of fortune, आपके पर्सन किस्मत के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। The hierophant की एनर्जी है बॉटम में। कुछ लोगों के लिए फैमिली का इशू हो सकता है। परिवार एक बहुत बड़ी वजह बन सकती है कि इंसान ने पास्ट में आपसे दूरियां बना ली, वो आपसे शादी करना चाहते हैं, लेकिन हो सकता है कि परिवार नहीं मानेगा, इस डर से आप दोनों एक दूसरे की किस्मत में नहीं हो, इस डर से ये इंसान ना चाहते हुए भी आपसे दूर चला गया। इसको बिल्कुल भी इच्छा नहीं थी आपसे दूर जाने की, लेकिन उसको डर लग रहा था कि बहुत ज़्यादा इस रिश्ते में ऑब्स्टिकल्स है। परिवार एक बहुत बड़ी वजह हो सकती है। The wheel of fortune, आपके पर्सन चाहते कि वक्त का पहिया घूमे, किस्मत का पहिया घूमे। अगर फैमिली इशू है तो आपके पर्सन भगवान को प्रे करे कि प्लीज़ भगवान ये सब कुछ सॉल्व कर दो जो भी प्रॉब्लम है, ठीक है। रिकन्सिलेशन चाहते हैं आपके person. The wheel of fortune reunion बता रहा है। और इससे ब्यूटीफुल कार्ड क्या हो सकता है? द चैरियट और दी सन। दी सन की एनर्जी यहाँ पर दो बार आ चुकी है। आप जान रहे हो ये इंसान आपके साथ कितना हैप्पीनेस फील करता है। इस इंसान को आप चाहिए, वो आपकी तरफ आने के लिए रेडी है। द चैरियट, वो तो घोड़े दौड़ाना चाहते हैं, अभी के अभी आपके पास वापस आना चाहते हैं। ये पर्सन आपकी तरफ आएंगे। अगर आपको ऐसा डर लगता है कि इंसान नहीं आएगा, ये इंसान आपको भूल चुका है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दी सन बता रहा है कि इस रिश्ते का एक ब्राइट फ्यूचर है और वो होकर रहेगा। उनको ऐसा लगता है कि बहुत हो गया उसका इंतज़ार करना, अब मुझे खुद ही उसकी तरफ जाना पड़ेगा, मुझे खुद ही कोई एक्शन लेना पड़ेगा। दी सन की एनर्जी बता रही है कि आपके पर्सन बहुत जल्द इस रिश्ते के एक न्यू बिगिनिंग चाहते हैं और वो सब कुछ आपके फेवर में होगा, ठीक है। द चैरियट, ये एनर्जी बता रही है कि इस इंसान के दिमाग में पॉजिटिव और निगेटिव दोनों ख्याल चल रहे हैं। द्विधा परिस्थिति है इस इंसान की, ऐसा नहीं कि बहुत पॉजिटिव सोच रहे हैं, निगेटिविटी और पॉजिटिव दोनों सोच रहे हैं, ठीक है। एक तरफ डर लगता है कि आप उनके नहीं होगे और तो एक तरफ लगता है कि वो शादी तो आपसे करेंगे चाहे जो हो जाए। ऐसा जिद, जिद भी है इस इंसान के अंदर आपके प्रति। देखो वो स्टेबिलिटी चाहते हैं इस रिश्ते में। आपके पर्सन ज़रूर वापस आएंगे। अगर आपको ऐसा लगता है कि इंसान नहीं आएगा तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है गाइस। वो इंसान आपकी तरफ आना चाहता है और वो इस रिश्ते में स्टेबिलिटी चाहता है, ठीक है। और क्या है, रातों को जाग रहे हैं, बहुत दिन हो गए इंसान रातों को सोया नहीं है। इसकी आंखों के नीचे ब्लैक सर्कल बन चुके हैं, इसकी हालत ख़राब हो चुकी है। क्योंकि जैसे ही रात होती है, देखो दिन तो कैसे भी गुजर जाता है, उसका दिन कैसे भी निकल जाता है, लेकिन रात नहीं गुजरती है। और वो पर्सन बड़े परेशान है कि तुम्हारे बिना मतलब कब तक, कब तक वो ऐसे रातों में जागेंगे। उस इंसान को तो ऐसा लगता है कि यूँ रात भर जाग कर तुम्हारी याद में मैं पागल हो जाऊंगा। इतने ज़्यादा वो बहुत, देखो यहाँ पर भी रात भर जागते हैं, देख रहे हो आप एनर्जी।
रात में जागते हैं। सेम एनर्जी वापस। इस इंसान को लगता है कब तक ये सब कुछ कब तक सहना पड़ेगा हमें। कुछ तो ऐसी सिचुएशन है कि इस इंसान को लगता है कि किस्मत ही खराब है, ठीक है। तो एग्जर्शन बता रहा है कि इस इंसान को रातों को जागना पड़ रहा है और इस इंसान को लगता है कि यूँ रातों को कब तक जागूंगा मैं। नाइन नंबर कुछ खास हो सकता है आपके लिए। डार्कनेस, बहुत ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स आते हैं आपके पर्सन के मन में। उनको अंधेरा सा लगता है आपके बिना, उनको लगता है कि आप नहीं तो उजाला नहीं है। देखो ये नो थिंगनेस है और ये है दी सन। ये डिफरेंस है आपके साथ होने का और आपके साथ ना होने का। जब वो आपके साथ में होते हैं तो दी सन के एनर्जी में होते हैं, जब आपके बिना होते हैं तो नो थिंगनेस। इस इंसान को इतना ज़्यादा दुख है आपके ना होने का और इतना डर है इस इंसान के मन में आपको खोने का कि वो शब्दों में बयान नहीं हो सकता। आपके पर्सन आपके खूबसूरत फ़ोटोज़ देख रहे हैं, मे बी उनके पास बहुत सारे खूबसूरत फ़ोटोज़ आपके हैं। वो शादी के लिए तो डेफिनेटली सोचते हैं। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं, अगर आप शादीशुदा हो तो बहुत जल्द प्रेगनेंसी आ सकती है। The empress की एनर्जी है। आपके पर्सन चाहते हैं आपके पास वापस आना, वो आपके साथ ब्यूटीफुल ज़िंदगी जीना चाहते हैं। जो शादीशुदा नहीं है आपके पर्सन चाहते हैं आपसे शा-, आपके साथ शादी करना। वो आपके जैसे प्यारे प्यारे बच्चे चाहते हैं, आपके जैसे ब्यूटीफुल, आपके जैसे मासूम और खूबसूरत बच्चे उनको चाहिए आपसे। जस्टिस का कार्ड है, जस्टिस देना चाहते हैं। दी मून की एनर्जी, फिर से अंधेरा, बहुत अंधेरा छाया है इस रिश्ते में, बहुत ज़्यादा। मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर कुछ लोगों के लिए इनकी मदर, ठीक है, इनकी मदर हो सकती है वजह आप दोनों को अलग करने के लिए। इनकी मदर, सिस्टर या कोई फीमेल हो सकती है जिसने आप दोनों को अलग करने की कोशिश की हो और उस लड़की के लिए या उस उनकी माँ के लिए, ठीक है, वो आपसे दूर चले गए, आपके साथ नाइंसाफ़ी कर दी उन्होंने। बहुत कुछ ऐसे एनर्जी है कि आप दोनों के बीच में कोई तीसरा आया और फिर इस रिश्ते को बहुत मतलब बद से बदतर बना दिया उस इंसान ने। और प्यार की बात तो आज तक इस इंसान को प्यार है, आज भी वो आपके साथ शादी के सपने देखते हैं, ठीक है। और क्या है, the source, आपके पर्सन एक न्यू बिगिनिंग चाहते हैं और वो अपना सपना पूरा करना चाहते हैं आपके साथ रिश्ते में आने का, आपके साथ शादी करने का, सारी ज़िंदगी आपके साथ बिताना चाहते हैं। बहुत फिजिकल अट्रैक्शन हो रहा है, कुछ नयापन लेकर आना चाहते हैं। वो पुरानी बातें, जो कुछ भी टेंशन हुआ है उसको भूल कर कुछ नया लेकर आना चाहते हैं इस रिश्ते में। स्किज़ोफ्रेनिया है यहाँ पर, बड़ी ही द्विधा परिस्थिति है। नंबर टू, द्विधा परिस्थिति है।
दो दो ऑप्शन हो सकते हैं इनके पास, एक तरफ घर, एक तरफ आप, एक तरफ करियर, एक तरफ आप, कुछ भी हो सकता है। या एक तरफ जैसे कि हमने बोला कि इनकी मदर हो सकती है थर्ड पार्टी, और द रिबेल, ऊपर से इस इंसान का ईगो बीच में आ जाता है। देखो आपके पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, ठीक है, उस इंसान के जैसा प्यार आपको कोई और नहीं कर सकता, लेकिन इस इंसान के स्वभाव में बहुत ज़्यादा कमियां हैं। एक तो इसमें ईगो बहुत है, द रिबेल की एनर्जी यहाँ पर आ चुकी है, झुकना नहीं जानता है ये इंसान, और पास्ट में भी इसने यही किया। देखो वहाँ पर भी गिर गया है, मोमेंट टू मोमेंट, द्विधा परिस्थिति है। बहुत लोगों के लिए फैमिली इशू हो सकते हैं, जैसे कि उनकी मदर, जो कुछ भी हमने यहाँ पर एनर्जी देखी, ठीक है। और क्या है, वी आर द वर्ल्ड, वो पर्सन आपके साथ शादी करना चाहते हैं, लेकिन उनको डर लगता है कि होगी कि नहीं होगी। वो आपके साथ ही अपने बच्चे पैदा करना चाहते हैं, आपके साथ सारी ज़िंदगी रहना चाहते हैं, और वो इंसान इसकी उम्मीद करता है कि सब कुछ चेंज हो जाएगा, बदल जाएगा और सारी हारमोनी आप दोनों की ज़िंदगी में आएगी। इसकी उम्मीद, इसकी आशा की किरण इस इंसान को दिखाई तो देती है। ये इंसान पल में कुछ और सोचता है, इंसान पल में कुछ और सोचता है। द चैरिट की एनर्जी जो आ चुकी है, पल में पॉजिटिव हो जाते हैं और पल में ही निगेटिव, ठीक है। और क्या है देखते हैं, यहाँ पर है सिक्स ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी है, यहाँ पर है नाइन ऑफ सोर्ड्स, वापस वही एनर्जी के इंसान रात भर जागता है आपके लिए। नाइन ऑफ सोर्ड्स, ये भी देखो तीन बार यहाँ पर आ चुका है ऐसे एनर्जी। यहाँ पर भी देख रहे हो आप, यहाँ पर भी सेम एनर्जी, यहाँ पर भी सेम एनर्जी। मुझे यहाँ पर बहुत लोग शादीशुदा भी दिखाई दे रहे हैं। शादीशुदा हो फिर भी एक दूसरे से अलग हो, या शादीशुदा हो अगर कोई थर्ड पार्टी की वजह से अलग हो चुके हो, कुछ तो प्रॉब्लम है, ठीक है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये इंसान रातों को जाग जाग कर परेशान हो चुका है और वो उसको समझ में आ रहा है कि उसकी तरफ से बैलेंस नहीं हो पा रहा था, ठीक है। और अब वो बैलेंस लेकर आना चाहते हैं। सिक्स ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी है, लिब्रा की एनर्जी है, जस्टिस की एनर्जी है, ठीक है। तो वो आपको जस्टिस देना चाहते हैं। डेफिनेटली बहुत जल्द ये पर्सन आपकी तरफ आएंगे। राशि है Libra, Aquarius, Gemini, Taurus, Virgo, Capricorn. यहाँ पर है स्ट्रेंथ, आपके पर्सन के अंदर स्ट्रेंथ नहीं है। कुछ तो ऐसी बात है कि वो इंसान डरता है, वो इंसान डरता है आपसे बात करने से, वो इंसान डरता है इस रिश्ते में आगे बढ़ने से, लेकिन उनको हिम्मत बढ़ानी होगी, ठीक है। पूरी हिम्मत के साथ उनको आगे बढ़ना होगा इस रिश्ते में। द हर्मिट, अब वो सोच रहे हैं, अब तक शायद वो अपनी गलतियों के ऊपर नहीं सोच पा रहे थे, लेकिन अब वो इंसान अपनी गलतियों के ऊपर सोच रहा है, ठीक है। अब आपकी एनर्जी देख लेते हैं, आपकी एनर्जी क्या है। जो मेरे व्यूवर्स हैं वो क्या सोच रहे हैं इस इंसान को लेकर, जो मेरे व्यूवर्स हैं वो क्या सोच रहे हैं।
दिल टूटा है, थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आ चुकी है। आपको बहुत बड़ा धोखा हुआ है आपके साथ, ऐसी फीलिंग है। आपका दिल तड़प रहा है, बहुत दर्द हो रहा है आपको, पेनफुल सिचुएशन में आप हो। इस इंसान ने आपका दिल तोड़ दिया है और आप उस दुख में जी रहे हो और आप अपनी जीत चाहते हो इस रिश्ते में। आपको ऐसा लगता है कि नहीं, अब और नहीं सहा जाता, अब और नहीं बर्दाश्त किया जा सकता। आप अपने प्यार की जीत चाहते हो, आप हारने के लिए मंजूर नहीं हो। थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी बता रही है कि कितना दर्द है आपके दिल में। The hierophant, आपको लगता है कि ये रिश्ता बहुत स्पिरिचुअल है, आप मानते हो कि जैसे कि वो इंसान, जैसे कि भगवान ने ही आपकी ज़िंदगी में भेजा है। आप बहुत स्पिरिचुअली फील करते हो, एक थ्री डी लेवल से ऊपर आप फील कर सकते हो इस इंसान को फाइव डी लेवल में, ठीक है। इमेजिन करते हो, बहुत ज़्यादा सपने देखते हो, ठीक है। और आप एक ऑफर चाहते हो, पेज ऑफ पेंटाकल्स, आप इस इंसान की तरफ से सॉर्ड ऑफर चाहते हो। और आपको ऐसा भी लगता है कि इंसान बड़ा छुपा रुस्तम है, ये बहुत कुछ छुपाता है आपसे। यहाँ पर टेम्परेंस की एनर्जी है, बैलेंस, आप चाहते हो आपके साथ जस्टिस हो, आप चाहते हो इस रिश्ते में बैलेंस हो, आप इस रिश्ते की एक न्यू बिगनिंग चाहते हो। एस ऑफ वॉन्ड्स, अट्रैक्शन भी गजब का है आपको इस इंसान के लिए। आपको इस इंसान की पर्सनैलिटी बहुत ज़्यादा पसंद है गाइस, और आज भी आप तैयार हो इस रिश्ते की एक न्यू बिगनिंग के लिए। चाहते हो, इंतज़ार करते हो, तड़पते हो, सिसकते हो। थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, दिल टूटा है आपका। ये कुछ एनर्जी मुझे आपकी दिखाई दे रही है यहाँ पर। अब देखते हैं आपके लिए क्या गाइडेंस है। आपके पर्सन डेफिनेटली आपकी तरफ वापस आने वाले हैं, आप चिंता मत करो। सरेंडर टू द डिवाइन, आपको कहा जा रहा है कि आप सरेंडर करो, सब कुछ ठीक होने वाला है आपकी ज़िंदगी में, ठीक है। भगवान सब कुछ देख लेंगे, आप बस भगवान के ऊपर छोड़ दो। Your hard work is paying definitely guys. आपने जो भी इस इंसान के लिए मेहनत की है, जो भी हार्ड वर्क किया है, वो सब कुछ उसका फल आपको मिलने वाला है, उसका रिवॉर्ड आपको मिलने वाला है। और बॉटम में आ चुका है a new romantic cycle begins. इससे खूबसूरत कार्ड क्या हो सकता है कि आपके साथ जस्टिस होने वाला है। लिब्रा का कार्ड है, ठीक है। यूनिवर्स आपसे कहते हैं कि आप चिंता मत करो, वो आपके साथ न्याय करेंगे और इस प्यार की बहुत जल्द एक नई शुरुआत होगी। A new romantic cycle begins. तो ये कुछ एनर्जी आपके लिए आ चुकी है। एंजल की तरफ से देख लेते हैं क्या कुछ मैसेज है आपके लिए।
इम्प्रूविंग हेल्थ, यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आपकी कुछ हेल्थ इश्यू चल रहे हैं, तो एंजल आपसे कहते हैं कि आपकी हेल्थ में सुधार आएगा। अगर आप किसी और की तबीयत के लिए प्रे कर रहे थे तो ये होने वाला है, उनकी हेल्थ में सुधार आने वाला है। It's up to you. कुछ बातें ऐसी है जो आपके ऊपर हैं, ठीक है। अगर आप कुछ मांग रहे हो एंजल से तो कुछ बातें आपके ऊपर है कि आप कितना विश्वास करते हो उस डिवाइन पर, उस एंजल पर। अ ईयर फ्रॉम नाउ, यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं कि अगर आपका कोई सवाल है तो उसका जवाब है कि वो काम आपका एक साल के अंदर बनेगा। जो कुछ भी आपके मन में चल रहा है वो काम आपका एक साल तक बनेगा। अभी आपका जो फ़िलहाल वक्त है वो ठीक नहीं चल रहा है, लेकिन इन द नियर फ्यूचर आपका वक्त बदलने वाला है, इन द नियर फ्यूचर, ठीक है। और कुछ ऐसा काम हो सकता है, किसी का जॉब का हो सकता है, किसी का शादी का हो सकता है। कुछ लोगों के लिए यहाँ पर एक साल का वक्त भी लग सकता है इस इंसान को वापस आने के लिए भी, या गवर्नमेंट जॉब के लिए अगर ट्राई करो, जो कुछ भी आप अपनी ज़िंदगी में पाना चाहते हो उसके लिए एक साल का वक्त दिखाई दे रहा है गाइस। और in the near future, in the near future आपके लाइफ में कुछ पॉजिटिव चेंजेस आ सकते हैं, ठीक है। या इन द नियर फ्यूचर आपके पर्सन का कोई कॉल मैसेज आ सकता है, या वो खुद इंसान आपकी ज़िंदगी में वापस आ सकता है, ठीक है। तो कुछ लोगों के लिए यहाँ पर इन द नियर फ्यूचर बहुत जल्द ये सब कुछ होने वाला है जो भी आप चाहते हो। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।